श्रोताओं, एक साधारण परिवार में जन्मा, अत्यंत साधारण शरीर और साधारण बुद्धि का बालक मोहनदास एक ऐसा असाधारण व्यक्तित्व बन गया जिसने न केवल देश बल्कि संपूर्ण मानवता को प्रभावित किया। उनका जीवन एक आदर्श जीवन बना और विचार एक वाद यानी गांधीवाद। इसी गांधी जीवन और दर्शन पर भाष्य करने वाले नारायण भाई देसाई आज हमारे बीच हैं। नारायण भाई महात्मा गांधी के सचिव महादेव देसाई के पुत्र हैं और आपका संपूर्ण जीवन इसी गांधीवादी विचार और दर्शन से प्रेरित और प्रभावित है। नारायण भाई, आपका हमारे स्टूडियो में हार्दिक स्वागत।
धन्यवाद।
और हम ये मानते हैं कि आप उन कुछ बच्चे शेष लोगों में हैं जिन्होंने गांधी को प्रत्यक्ष देखा है। विनोबा जी ने तो एक अवसर पर यह कहा था कि यह मेरा सौभाग्य है इन आंखों का कि हमने गांधी को देखा। तो हमें लगता है कि उन सौभाग्यशालियों में आप भी एक हैं और हमारे लिए यह सौभाग्य की बात है कि आज हमारे साथ आप हैं, हमारे श्रोताओं के लिए आप हैं। तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपने गांधी जी को जब देखा है तो कैसा अनुभव किया है, आप किस रूप में गांधी को लेते हैं?
आपके प्रश्न से मुझे कई बार स्कूल के बच्चे एक, एक प्रश्न जो पूछते हैं उसकी याद आई। वो लोग पूछते हैं कि आपने सबसे पहले गांधी जी को कब देखा था? और मैं उनको उत्तर देता हूँ कि मैंने गांधी जी को देखा उससे पहले उन्होंने मुझे देखा था।
जी।
क्योंकि मेरी माँ मुझे, मैं जब एक महीने का था तो अपनी माँ के यहाँ से आश्रम में लाई, तो तब मैंने जो गांधी जी को देखा होगा उसकी तो मुझे कोई याद नहीं है, लेकिन गांधी ने मुझे एक महीने का देखा था।
जी।
चार साल के बाद जो वह गांधी को देखा है उसकी मुझे याद है। इसलिए गांधी को मैंने चार साल के बाद देखा, उन्होंने चार साल पहले मुझे देखा था।
जी।
बचपन में हमारे आसपास के लोगों से हम नारा सुनते थे, महात्मा गांधी की जय। थोड़े बड़े होने के बाद सेवाग्राम ने हमने ये भी पाया कि पंडित जवाहरलाल जी जब गांधी जी से मिलने के लिए आते थे तो लौटते समय पीठ नहीं दिखाना चाहते थे, इसलिए उल्टे पांव झोंप झोंपड़ी में से बाहर निकलते थे।
लौटते थे।
इतना आदर से उनको वो देखते थे। मेरे माता पिता और सारे आश्रम वाली वो गांधी जी को बापू कहते थे। मेरे लिए गांधी जी का जो सबसे पहला प्रभाव, मेरे मन में जो गांधी जी की सबसे पहली छवि, वो न महात्मा की थी, न किसी नेता की थी, न बापू की थी। मेरे लिए गांधी मेरा दोस्त था, जिनके साथ साबरमती नदी में हम लोग नहाने के लिए जाते थे।
जी।
उनके और मेरे बीच में छप्पन वर्ष का अंतर था, लेकिन पानी की छींटा कसी हम बराबर एक उम्र के होकर कर सकते थे।
जी। जी।
ऐसा वो हमारा दोस्त था। मुझे एक प्रसंग याद है जब बिल्कुल हमारे पास आकर कान में पूछते हैं कि शाम को जो नाटक होने वाला है, तुम लोग जो नाटक करते उसमें मुझे कोई पात्र तुमने दिया है कि नहीं?
जी।
यानी जो आदमी हमारे साथ नाटक में शामिल हो सकता है, जो हमारे साथ खेल में शामिल होता है, हमसे बड़े लड़के जब साइकिलिंग करते थे उनका वो टाइमिंग देखते हैं। ऐसा एक दोस्त, ये मेरा उनके विषय में सबसे पहला अगर प्रभाव था।
जी।
उसके बाद दस साल मेरे जीवन का ये सौभाग्य रहा कि चौबीसों घंटे उनके साथ, क्योंकि मैं उनके निजी सचिव का पीए था, मैं पिताजी को मदद करता था, तो उनके साथ साथ लगातार इस देश की कई बार पूरे देश की यात्राएँ उनके साथ साथ इन दस ग्यारह वर्षों में करने का मुझे मौका मिला।
जी।
तो उस समय गांधी का जो दर्शन था वो एक टास्क मास्टर के नाते किस प्रकार से आदमी से अपने पास के छोटे बड़े लोगों से काम लेना और राष्ट्रीय प्रश्नों के साथ उस छोटे कार्यकर्ता का मानसिक अनुबंध कैसे जुड़े उसकी कोशिश करना, उस प्रकार का ये दूसरा गांधी हमने देखा।
जी। जी। जी।
गांधी जी का जो एक प्रिय भजन है वैष्णव जन तो तेने कहिए, नरसिंह मेहता का, उस पंक्ति का अंतिम पद जो है वो यह है कि भणे नर संयो तेनो दर्शन करता कुल एकोतेर तारया।
नरसी मेहता का। जी।
उनका दर्शन करने से इकहत्तर कुलों का उद्धार होता है।
उद्धार होता है।
मैं कई बार सोचता हूँ कि हमें तो गांधी का सिर्फ दर्शन नहीं, लेकिन पर्सन भी हुआ है, स्पर्श भी हुआ है।
जी।
मुझे ऐसे प्रसंग याद है जब हमारी उनके बिछोना एक दूसरे के साथ लगा हुआ है और वो अपना हाथ मेरी पीठ के ऊपर इस तरह से रखते हैं, जब मेरे माता पिता दोनों कहीं बाहर है और मैं उनके साथ हूँ, तो वो मुझे अपनी पीठ, मेरी पीठ पर अपना हाथ रखकर उन्होंने सुलाया है।
जी।
जब हमारे बच्चे आश्रम के लोग उनके बीच में आपस में होड़ ये होती है कि हम प्रणाम करते हैं तो गांधी कितने ज़ोर से हम हमारे ऊपर हमारे पीठ को थपथपाते हैं, किसको ज़्यादा ज़ोर से किया तो हम सोचते हैं कि हाँ बापू ने हम पर ज़्यादा प्यार किया। तो इस प्रकार के स्पर्श का भी अनुभव जिस आदमी का हुआ है तो वो कि, उसके कितने कुल तारे वगैरह तो हम समझते नहीं, लेकिन हम मानते हैं कि हमें व्यक्तिगत रूप से एक बड़ा सद्भाग्य मिला।
जी। नारायण भाई, इस प्रसंग में जी। नारायण भाई, इस प्रसंग में मैं ये कहना चाहता हूँ कि वास्तव में कैसा अनुभव आपको हुआ होगा जब आप ये बता रहे हैं और मेरे इतने निकट हैं और आपका हाथ मेरे हाथ से केवल स्पर्श कर रहा है, तब मुझे वो रोमांच हो रहा है, तो निस्संदेह आपको कैसा लगता होगा।
अब उस समय मेरा ख्याल है कुछ सोचा ही नहीं था, क्योंकि वो हमारे लिए सहज स्वाभाविक स्पर्श था।
जी। जी।
एक दादा का स्पर्श जैसे पोते को होता है, उस प्रकार का स्वाभाविक सहज था।
जी।
आज जब मैं देखता हूँ तो सोचता हूँ कि वो कितना असाधारण अनुभूति का वो स्पर्श था।
जी।
उस समय तो मैंने उसके बारे में सोचा भी नहीं था, ये मैं, मुझे कबूल करना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए।
जी जी जी।
एक जो मुझे उनके बारे में विशेष चीज़ का अनुभव हुआ, मैंने थोड़ा उसका टेस्ट भी लिया था, इसलिए उसके बारे में मैं विशेष कहूँगा, वो ये कि गांधी आदमी को बिना किसी लेबल के निरे इंसान के नाते देखते थे।
हम्म।
यानी ये धनवान है, ये गरीब है, ये हिंदू है, ये मुसलमान है, ये ब्राह्मण है, ये ब्राह्मणेतर है, ऐसा कोई लेबल, कोई किसी भी प्रकार का उनके लिए उसका हमें अनुभव तब होता जब सेवाग्राम की उनकी कुटिया में सचिवालय के किसी एक साथी ने एक तख्ती रख दी और उसमें तीन वाक्य अंग्रेजी में दो दो शब्दों के लिखे, ताकि उनसे भेंट करने वाले असंख्य लोग जो आते थे वो लोग जरा जल्दी जल्दी से निपटे।
कोई विचार उनके मन में नहीं था।
उस आशय से उन्होंने तीन वाक्य लिखे। बी क्विक, जल्दी करो।
जी।
बी ब्रीफ, संक्षेप में करो।
जी। संक्षिप्त। जी।
और तीसरा वाक्य बी गॉन, चले जाओ।
जी, चले जाओ।
मैं उस समय सोलह सत्रह साल की उम्र था और ये उम्र ऐसी है कि जब आदमी अथॉरिटी को चैलेंज करता है, तो मैं ये सोचता था कि ये क्या गांधी का आतिथ्य कि उनके पास आने वाले अतिथियों को ये कहते हैं कि जल्दी जल्दी चले जाओ।
हम्म। जी।
तो सोचा कि ज़रा उनसे अगर झगड़ा करना है तो थोड़ा तैयार होकर जाना चाहिए।
जी। जी।
तो मैं चुपचाप उस कमरे में बैठा रहता था और जिन लोगों को दो दो तीन तीन मिनट में वहाँ से हटाया जाता था उनके पीछे पीछे मैं हो लेता था और फिर पूछता था, क्यों जी गांधी जी से भेंट हुई?
हम्म। हम्म।
और उनके मुंह पर जो एक आनंद, तो तो वो कहते हाँ जी ज़रूर हुई।
एक आभा। जी।
तो मैं क्या हुई, आप तो अभी आए और अभी बाहर निकले, इसमें क्या आपकी भेंट हुई?
जी।
तो फिर जो जवाब देते थे कि हाँ मुझे मिले तो दो ही मिनट थे, लेकिन दो मिनट में उन्होंने अपने आप को मुझ में उंडेल दिया। यानी वो अपने आप को सामने वाले के हृदय के अंदर उंडेल देते थे, जिसकी वजह से वो आदमी को सिर्फ आदमी के नाते देख पाते थे। और राजा जी जैसे आदमी ने ये कहा, जिनका काफ़ी मतभेद उनसे हुआ करता था, कि हम लोग जो उनसे मतभेद रखते थे, उनसे बात करते समय ये अनुभव करते थे कि हमारी बात को वो ज़्यादा अच्छी तरह से व्यक्त करते हैं।
जी।
मैं जितना कह सकूँ उससे ज़्यादा अच्छी तरह से वो कह रहे हैं, यानी इतना वो उनके विचार को समझे। इसलिए मैं ये राजा जी कहते थे।
ये राजा जी कहते थे। जी।
मेरा ये अनुभव है कि गांधी जी कोई बहुत अच्छे वक्ता नहीं थे।
जी।
मैंने उनसे काफ़ी अच्छे वक्ता उनके ज़माने में और उनके बाद भी सुने हैं, लेकिन गांधी जी से अच्छा श्रोता मैंने कोई देखा नहीं। जो सामने जो बोलता है उसकी बात को उसके हृदय के अंदर प्रवेश करके समझना ने वाला, इतना गहरे में जाने वाला मैंने और कोई नहीं देखा। तो मैंने जो गांधी को पाया वो एक श्रोता के नाते, मैंने जो गांधी को पाया वो आपके साथ एक रस हो जाने वाले व्यक्ति के नाते, उस तरह का गांधी, ये मेरे जो प्रत्यक्ष गांधी के साथ के जो दस साल बारह साल का जो अनुभव था, लगातार जब उनके साथ काम किया उस समय का अनुभव था। बाद के जो थे या उससे पहले भी जो थे वो उनके आंदोलनों में, अब मैं मुझे जिसकी याद है वो ये है कि जब चार या पाँच साल का जब था तो पिताजी गिरफ्तार हुए।
जी।
तो मेरे लिए आंदोलन, मेरे जीवन में आंदोलन का वो पहला प्रभाव कि पिताजी जेल में जा रहे हैं।
जी।
यद्यपि पिताजी मेरे जन्म से पहले भी जेल में जा चुके थे, लेकिन मेरे लिए ये पहला अनुभव था। तो आश्रम के सब बच्चे पुलिस वैन के पीछे दौड़ रहे हैं और अगर कोई जाता है आपका रिश्तेदार या कोई नज़दीकी आदमी, तो लोग गुजराती भाषा में आओ जो कहते हैं या आजकल जैसे टाटा कहते हैं या बाई कहते हैं, वैसे हम भी दौड़ रहे हैं। और मैं पिताजी से ये कह रहा हूँ कि मैं उनसे काका कहता था।
जी।
सूरत ज़िले में पिता को काका कहने का रिवाज तो मैं उनसे कहा, काका इस बार दो साल से कम की सज़ा आपको नहीं होनी चाहिए।
जी।
यानी अगर आपका पिता तीन महीने की सज़ा भुगतता था तो वो कोई गौरव लेने का विषय नहीं था, लेकिन आपके पिता को दो साल की सज़ा अगर होती है राष्ट्रभक्ति के कारण तो वो कुछ गर्व लेने, इसलिए मैं कहता इस बार आपको दो साल से कम सज़ा नहीं हो।
अच्छा।
ये वातावरण था। तो ये जो है वो राष्ट्रीय वातावरण जो हमने वातावरण में से झेला। पहला जो कह रहा हूँ वो गांधी एक व्यक्ति के नाते जिसमें उन्होंने हृदय प्रवेश करके हमें स्पर्श किया, और ये वातावरण में प्रवेश करके जिसमें एक छोटा बच्चा भी ये सोचता है कि पराक्रम तो यही है, उसी के कारण अठारह साल की उम्र का भी जवानी का समय था और मेरे परिवार में मेरी माँ, मैं और पिता, हम तीन ही लोग और अठारह साल की उम्र में आगा खान पैलेस में आने के छः दिन के बाद उनकी मृत्यु हुई।
जी।
मृत्यु के समाचार गांधी जी ने तार के द्वारा भेजे थे, सुशीला बहन को तार डिक्टेट किया था। वो तार हमको अंग्रेज़ सरकार ने 22 दिन के बाद पहुंचाया था, इसलिए वो मृत्यु के समाचार बापू के कहने से हमको नहीं मिले थे।
नहीं मिला।
रेडियो में सुनकर किसी ने कहा 15 अगस्त को वो मरे 16 अगस्त को हमें पता चला। तो पिता की मृत्यु अपने में जो सदमा देने वाली घटना है वो तो थी, लेकिन अभी जितना सोचता हूँ और उस समय भी सोचता था, अठारह साल के समय इस तरह का विचार करने का आदि हो गया था। मेरी माँ और मैं, जिन दोनों ने अपना सबसे निकट का आदमी खोया था, खोने का हमको दुख था, महीनों तक हम लोग रोए हैं, लेकिन जिस कारण वो गए थे उस कारण का हमारे मन में गौरव था।
जी। अभिमान। जी।
और दूसरा, जिस जेल में गए थे उस तंत्र के बारे में और विशेषकर उस प्रजा के बारे में तनिक भी कड़वाहट नहीं थी। वो मुझे लगता है कि अहिंसक आंदोलन का वो परिणाम था। मैं जब मेरा आठवां साल लगा ही था, थोड़ा पीछे जा रहा हूँ, तब मेरे माँ और बाप दोनों जेल में गए और हम किसी एक हॉस्टल में, हरिजन कन्या छात्रालय में हमको रखा गया।
जी। जी।
हमारे साथ आश्रम के और भी बच्चे कई थे, जो भी वो लोग सब साथ में थे। तो उस समय से हमारे लिए पूरा राष्ट्रीय आंदोलन एकदम वास्तविक तो बन ही गया था कि एक ऐसा आंदोलन है जिसमें माँ बाप तो बार बार जाते ही रहते थे, लेकिन माँ भी गई।
जी।
तो दोनों ही जब चले जाते हैं तो आठ साल के बच्चे को काफ़ी अकेलापन महसूस होता है। सब बच्चे ऐसे हमारे जैसे ही थे जो इसी प्रकार का अकेलापन और एक दूसरे का साथ अनुभव करते थे।
साथ। जी।
लेकिन कुल मिलाकर राष्ट्रीयता का रंग जो शायद उस समय लगा, वो किसी बड़ी उम्र के लोगों को लगता होगा या लगेगा कि नहीं, मैं नहीं मान समझता हूँ, लेकिन उसका रंग जो लगा वो हमारे लिए शायद वही जीवन था। यानी वो हमें, वो कोई असाधारण चीज़ नहीं, यही चीज़ तो है, ज़िंदगी तो यही है। ये ये जो भाव था वो भाव उस उम्र में भी बराबर था।
जी जी।
तो वहाँ हमने गांधी को एक राष्ट्रीय नेता के नाते, पहले जिस गांधी को देखा था वो एक गांधी एक आदमी के नाते, जिसके मन में कोई बच्चा और बूढ़ा, कोई धनवान और गरीब, इसका भेद नहीं था।
जी। जी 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 जी।
इसमें एक राष्ट्रीय सामाजिक कार्यकर्ता के नाते जो देखा, उसमें एक विशेष ये देखी कि काम छोटा हो सकता था, बड़ा हो सकता था, काम का महत्व भी बड़ा छोटा दोनों हो सकता था, लेकिन गांधी हर कृति को समान महत्व देते थे।
जी। जी। जी।
आपको मैं उदाहरण उसका दे सकता हूँ।
जी। नारायण भाई, यहाँ एक प्रश्न सहज मन में आ रहा है कि जब आपने कहा कि एक योद्धा के रूप में आपने देखना उनको शुरू किया, अनुभव करने लगे आप एक राष्ट्रीय नेता के रूप में। एक सहज प्रश्न है कि गांधी जी बैरिस्टर हुए, पैंट कोट पहनते थे, ये जो पंचा पहनने की शुरुआत हुई उनकी, ये कैसे हुई?
हमारे जन्म से पहले हमने तो उसी विषय पे उनको देखा है,
अच्छा अच्छा।
लेकिन उसकी कहानी में मुझे मालूम है।
जी बताइए।
और उसमें दो अलग-अलग घटनाएँ एक साथ हुई है।
जी।
गांधी जी ने उत्तर प्रदेश, आजकल जिसे कहते हैं संयुक्त प्रांत उस समय कहते थे, उसका पश्चिमी हिस्सा बिहार और बिहार और उड़ीसा दोनों एक स्टेट था, बिहार उड़ीसा और फिर आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, इतनी एक यात्रा की थी जो पूरा का पूरा अपने देश का सबसे गरीब एरिया।
जी।
उसमें उड़ीसा के किसी गांव में कस्तूरबा एक झोंपड़ी में जाकर पूछती है कि गांधी जी आए हैं, आपको मालूम है? तो वो कहते हैं हाँ। शाम को प्रार्थना होती है, मालूम है? हाँ। आप लोग प्रार्थना में आएंगे, आने की इच्छा है लेकिन शायद नहीं आ पाएंगे। क्यों नहीं आ पाएंगे? तो उन घर में तीन महिला है, तीनों के बीच में पहनने का कपड़ा एक है और इसलिए हम लोग बाहर नहीं निकल पाएंगे। ये बात आकर कस्तूरबा ने गांधी जी को बताई कि ये आज ऐसा दारिद्र्य देखा, ये उनके मन में घुट रहा था।
बापू को बताइए, गांधी जी को बताइए। जी। जी।
तमिलनाडु में जब गए तो मद्रास उन दिनों था, आजकल चेन्नई कहते हैं, उसकी बीच पर पचास हजार लोगों की बड़ी सभा हुई और उस सभा में गांधी बोलते बोलते बीच में अटक जाते थे। तो लोगों को लगता था कि आज क्यों इस तरह से अटकते हैं, कभी कोई बहुत बड़ा वक्तृता तो करते नहीं थे लेकिन इसमें अटक जाते थे। चुप रहे, कुछ किसी ने कुछ बोला नहीं, आश्चर्य हुआ कि आज कुछ मालूम नहीं क्या हो रहा है। दो दिन के बाद मदुरई में सभा हुई, तो उस समय सभा के लिए जब निकले तो साथियों ने देखा कि सारे कपड़े निकल गए थे, छोटी धोती आ गई थी और पहले तो बड़ा साफा पहनते थे, वो साफा निकल गया था। और उस दिन उन्होंने कहा कि ये मैं मद्रास की सभा के समय सोच रहा था कि मुझे तो ये इस दारिद्र्य का वर्णन किया था और मैं लोगों से कहूँ कि आपको सादा रहना चाहिए। मैं इस प्रकार पंच पसार, गुजराती में शब्द है, पंच पसार पहने हूँ और मैं लोगों को सादा रहने का कहूँ, ये कैसे हो सकता है?
जी। की बात कहूँ। जी।
तो तब ये घटना पहले हो चुकी थी, इसलिए हमारे लिए वो हकीकत थी। हमने जो देखा था वो तो उसी गांधी को देखा था, लेकिन इस घटना की बात हमने सुनी है।
धोती में ही देखा था। मूल में ये है। जी जी।
हम लोग शिमला गए थे गांधी जी के साथ। दूसरे विश्व युद्ध के बाद इस विषय की चर्चा थी कि भारत साथी राज्यों के साथ है, ऐसी घोषणा वाइसरॉय ने कर दी थी और उन दिनों में आठ राज्यों में कांग्रेस का राज्य था और कांग्रेस की मिनिस्ट्री ने कहा था कि हम लोगों से सलाह किए बिना आपने ऐसी घोषणा की, की क्यों की? उनके मन में ये था कि सलाह अगर करेंगे तो कहेंगे कि आप युद्ध के उद्देश्य जाहिर कीजिए, जिसमें उनको कहना पड़ता कि हम आज़ादी के लिए ये इस युद्ध को कर रहे हैं तो फिर हम अपने देश की आज़ादी हम मांग सकते हैं। इसलिए उनकी ये था कि हम लोगों से चर्चा किए बिना अपने क्यों गांधी जी ने कहा, गांधी जी से वाइसरॉय ने कहा कि आप आइए, आपसे बातचीत होगी। शिमला में बातचीत होते हुए फिर उन्होंने कहा कि अब ऐसा एक स्टेज आया है कि मुझे लिखित रूप से इंग्लैंड भेजना पड़ेगा और उनकी अनुमति आ जाने के बाद मैं आपसे आगे बातचीत कर सकता हूँ आगे इस विषय का। गांधी तो अपने तय कोई निर्णय करके बात कर लेते थे, लेकिन वाइसरॉय तो रॉय नहीं थे, इसलिए उनको किसी का इंतज़ार करना पड़ता था।
करना पड़ता था।
तो उन्होंने कहा कि एक सप्ताह के बाद अपनी वार्ता फिर होगी।
जी।
तो मैं समझ रहा था, उस समय तो उम्र थोड़ी बड़ी थी, टाइपिस्ट के नाते पिताजी का था, तो मैंने सोचा कि ये वीक इन शिमला, हमको एक छुट्टी मिल गई, पहाड़ियाँ चढ़ेंगे, एक छुट्टी, एक कुछ भी अब काम नहीं है। तब तक फतवा निकला गांधी जी की ओर से, बिस्तर बांधो। तो फिर अब क्या बिस्तर बांधना है, एक सप्ताह के बाद तो आपको चर्चा फिर करनी है। तो कहा सेवाग्राम जाना है। सेवाग्राम जहाँ उन दिनों फ़ारेनहाइट में गर्मी होती थी, नापी 118 से 20 अंश गर्मी, और ये शिमला अंग्रेज़ों का हिल स्टेशन, तो उस हिल स्टेशन से दो दिन की यात्रा करके सेवाग्राम जाओ, दो दिन वापसी यात्रा के बीच में तीन दिन, इस तीन दिन में ऐसा क्या आम आ पड़ा कि जिसके कारण गांधी जी को वापस जाना पड़ता है।
जी। जी।
तो गांधी जी ने कहा तुम क्यों भूल जाते हो कि वहाँ परचुरे शास्त्री है। परचुरे शास्त्री एक कुष्ठ रोगी थे जो दो चार महीना पहले वहाँ आए थे, ये मांग करते हुए कि मैं आपके आश्रम में मरना चाहता हूँ।
जी। जी।
गांधी ने कहा था कि तुम्हारी दो इच्छा है, एक मेरे आश्रम में आने की और दूसरी मरने की। तुम्हारी पहली इच्छा मैं मंजूर करता हूँ, लेकिन दूसरी इच्छा मंजूर नहीं करता हूँ। आश्रम में ज़रूर आओ, मरने नहीं देंगे। तो उनके लिए झोंपड़ी बनी बांस की, और उस झोंपड़ी में रोज़ गांधी जी, उन दिनों कुष्ठ रोग असाध्य रोग माना जाता था।
जी। जी।
परचुरे शास्त्री को परिवार में से निकाल दिया गया था, क्योंकि नहीं तो उन लोगों को रोग होता।
लोगों को लग जाएगा।
डॉक्टर ने कहा था कितने साल आप जिएंगे कुछ भरोसा नहीं है। वो आदमी मरने के लिए वहाँ आता है। गांधी कहते मरने नहीं दूंगा, उनके लिए झोपड़ी बनती है। रोज 45 मिनट अपने हाथ से गांधी उनको मालिश करते थे। उनका ये कहना था कि तीन दिन की मालिश मैं नहीं खो सकता हूँ। वो मालिश करके फिर वाइसरॉय के साथ बातचीत होगी। यानी वाइसरॉय के साथ राष्ट्र के भविष्य के बारे में बातचीत करना, उसका जो महत्व, वैसा ही महत्व कुष्ठ रोगी को मालिश करने का भी महत्व था। उसका राज ये था कि गांधी हर काम को ईश्वर दत्त मानते थे, यानी फिर वो छोटा बड़ा नहीं रह जाता, भगवान ने दिया हुआ काम, इसलिए उनके लिए उसका महत्व समान।
फिर चाहे मामला राष्ट्र का हो या व्यक्ति का हो, गांधी दोनों को समान महत्व देते थे।
जी। हाँ जी। असल में नौ साल की उम्र में जब उन्होंने हरिश्चंद्र नाटक देखा, जिसका उन्होंने जिक्र किया है आत्मकथा में, तो दूसरा कोई अच्छा होनहार लड़का होता तो उस नाटक को देखकर ये सोचता कि बड़ा होने पर मैं भी हरिश्चंद्र बनूंगा।
जी। जी। जी।
इतना सोचना किसी भी बुद्धिमान लड़के के लिए स्वाभाविक था। गांधी के मन में क्या प्रश्न आया? उन्होंने आत्मकथा, बधा का हरिश्चंद्र न बने, सब क्यों हरिश्चंद्र नहीं बन सकते हैं, मैं क्यों हरिश्चंद्र बन सकता हूं, ये नहीं प्रश्न है, सब क्यों हरिश्चंद्र।
का विचार नहीं किया।
यानी गांधी के मन में व्यक्ति का मूल्य अलग, व्यक्ति का गुण अलग और समाज का मूल्य अलग, ये भेदभाव उस बचपन से नहीं था।
वो समग्र रूप से देखना चाहते थे और अंतिम इकाई पर भी उनकी चिंता थी।
चाहते थे बिल्कुल।
जी।
शायद ये एक और उनकी विशेषता थी कि प्रश्नों को देखो समग्र रूप से, आरंभ करो अंतिम जन से।
जी। जी, जी, जी।
आपको जो शुरू करना है वो अंतिम जन से करो, लेकिन प्रश्नों को देखो समग्रता से, वो केवल एक वर्ग के हित की दृष्टि से मत देखो।
जी, जी, जी। जी।
उदाहरण मैं दो दे सकता हूँ। अंबेडकर जी के साथ जब चर्चा हो रही थी ये पूना पैक्ट के समय में, उस समय का बाकी सारे विषय को मैं छोड़ता हूँ, लेकिन एक विषय ये था कि अगर आप ये आप, गांधी जी ने कहा था कि मैं इस प्रश्नों को प्रमुख बनाकर चर्चा करना चाहता हूँ तो अंबेडकर जी, अगर आप ये अस्पृश्यों का प्रश्न लेकर करते हैं तो आप हमारे हीरो होंगे, हम आपको फॉलो करेंगे।
जी।
ठीक। छियालीस में जब जिन्ना के साथ चर्चा चली थी, तब उन्होंने कहा था कि आप अगर मुसलमानों का ही प्रश्न लेकर आप करते हो तो आप हमारे वली, ये शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया था। गांधी के मन में मुस्लिमों का प्रश्न लेना ये भी ज़रूरी, हरिजनों का प्रश्न लेना ये भी ज़रूरी, समूचे समाज का हित देखते हुए हरिजनों का प्रश्न, समूचे समाज का हित देखते हुए मुस्लिमों का प्रश्न, उद्देश्य पूरा समाज है, आरंभ अंतिम जन, ये गांधी की प्रक्रिया थी सामाजिक काम की।
जी। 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 नारायण भाई, निस्संदेह गांधी प्रासंगिक हैं, आज भी प्रासंगिक हैं, लेकिन गांधी आज के वातावरण में कितने जीवित हैं?
अब आपने वातावरण शब्द ही कह दिया, इसलिए मैं थोड़ा देश के बाहर जाता हूँ।
जी।
इक्वाडोर देश, दक्षिण अमेरिका का वो देश जिसके ठीक बीच से विषुववृत्त की रेखा जाती है, उसको अंग्रेजी में इक्वेटर कहते हैं और स्पेनिश में इक्वाडोर कहते हैं, उसमें सिर्फ देश का नाम पड़ गया है।
जी। जी।
उस इक्वाडोर का बड़ा शहर है क्विटो, है तो अपने पूना से काफ़ी छोटा, लेकिन वहाँ एक सभा, उस सभा में गांधी के विषय में कुछ मुझे बोलना था।
जी।
मैं अंग्रेजी में बोलता था, वो लोग स्पेनिश अनुवाद करते थे।
जी।
उसके सभा के बाद ताली बजती है, लेकिन उसके बाद लोग आकर शेक हैंड करते हैं। तो एक करीब पैंतीस चालीस के बीच की उम्र का एक भाई आया और वो अंग्रेजी का शब्द जानता नहीं था, लेकिन उसने हाथ लंबा किया तो मैंने भी हाथ अपना, तो उसने दोनों हाथ से मेरा हाथ पकड़ लिया और पकड़ कर वो छोड़ता नहीं है, हाथ हिलाता रहता है।
जी।
और अंग्रेजी के दो ही शब्द वो जानता था, थैंक यू, तो बस वो thank you thank you thank you thank you कहता ही रहे, हाथ छोड़े नहीं।
जी।
तो फिर मैंने दुभाषिया को बुलाया कि भाई ये हाथ छोड़ क्यों नहीं रहे, मुझे बार बार थैंक यू क्यों कह रहे।
जी।
तो आपने अभी जो स्पर्श की बात कही थी, उस आदमी ने कहा कि आपने अपने भाषण में कहा कि आप जब बच्चे थे तो गांधी आपके कंधे पर हाथ रखकर साबरमती आश्रम से जेल तक रोज सुबह शाम घूमने के जाते थे, आपके कंधे को गांधी का हाथ लगा था, उस हाथ को मैं पकड़ना चाहता हूँ क्योंकि मुझे वो वाइब्रेशन चाहिए।
जी।
इतना रेलेवेंट वो है।
जी जी जी।
गांधी की, गांधी की बिल्कुल गांधी की मृत्यु के बाद पैदा हुआ, गांधी के देश से तेरह हजार मील दूर का एक नागरिक जिसने गांधी का देश कभी देखा नहीं, उस आदमी के लिए वो इतना प्रासंगिक था।
इतना प्रासंगिक है गांधी अभी भी। जी। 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 निस्संदेह ये व्यक्ति के रूप में उनकी प्रासंगिकता है।
जी जी।
लेकिन नारायण भाई, एक प्रश्न जो सीधा मुझे उत्तर चाहिए कि वर्तमान राजनीति में गांधी जी की कितनी उपस्थिति है?
जब तक राजनीति में भ्रष्टाचार है, तब तक सत्य रेलेवेंट है।
जी। जी।
जब तक राजनीति में हिंसा है, चाहे वो आतंकवाद हो, चाहे वो स्टेट टेररिज्म हो, चाहे वो इंटरनेशनल स्टेट टेररिज्म हो, ये हिंसा तीनों रूप में प्रकट होती है, चाहे युद्ध हो, तब तक गांधी रेलेवेंट है।
जी।
जब तक इस देश में बेरोजगारी है, विषमता है, और इस विषमता के कारण अमीर और गरीब के बीच का की जो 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 खान है, वो खाई है, वो और ज़्यादा गहरी होती है, तब तक गांधी प्रासंगिक है।
अंतर है, खाई है। जी। जी।
क्योंकि उनके लिए गांधी ने कुछ न कुछ मार्ग बताया है और वो मार्ग चल सकता है कि नहीं, आजमा कर देखिए। आजमा कर न देख कर कहेंगे कि अप्रासंगिक है तो अप्रामाणिक वो अभिप्राय होगा, ऐसा मुझे लगता है।
जी। निस्संदेह आपने जो बात कही है उसे प्रयोग से प्रमाणित किया जा सकता है। यही आपका आशय है। मुझे स्मरण आता है वल्लतोल नारायण मेनन मलयाली कवि की पंक्तियों का कि महात्मा गांधी ने बिना अस्त्र के धर्म युद्ध जीता, बिना शास्त्र के लोगों को शिक्षित किया और बिना औषधि के लोगों का उपचार किया। और ये तीनों बातें आपके निकट बैठने के बाद और आपसे इतनी बातें जानने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि प्रत्येक व्यक्ति ये अनुभव कर सकता है। नारायण भाई, आप हमारे स्टूडियो में आए, हमारे श्रोताओं के लिए आपने अपने अनुभवों की उजास दी है। निस्संदेह कहीं न कहीं थोड़ा न थोड़ा उस उजास का अनुभव हमारे श्रोता कर सकेंगे। हम आपके आभारी हैं कि आपने ये समय हमारे श्रोताओं के लिए दिया।
धन्यवाद।